सब्सक्राइब करें श्री चिन्मयानंद पापुजी के यूटूब चैनल को और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकान को दबाना न भूलें रिडईन चरननी केरो भरोसो रिडईन चरननी केरो रिडईन चरननी केरो श्रीवल लभ नख चंद्र चटाविनू सब जग माहिया देरू श्रीवल लभ नख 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 जग माहिया देरू लील लभ नख साधन ओर नहीं औह कली में साधन और नहीं औह देर कलीमे साधन और नहीं यह कली में जासोत निवेरो जासोत निवेरो जासोत निवेरो दिडईन चरननिगेरो वरोसो दिडईन चरननिगेरो वरोसो रिढईन चरननी केरो भरोसो रिढईन केरो रिढईन चरननी केरो भरोसो बक्ति के मार्ग पर भरोसा रखना ठाकुर पर विश्वास रखना देर होती है कई बार लेकीन मालिक देते जरूर है इसलिए श्री हनुमान जी महाराद चड़ी गिरी शिखर चहूं दुस्य देखा प्रतिकूल परिष्थिती में भी परमात्मा होते हैं ऐसा बरोसा रखना चाहिए हर वक्त साथ होते हैं तो रिच्ष बंदरों के साथ जब अनुमान जी आगे बढ़े तो अब प्रशन ये उठा कि अंदर आगे जाएगा कौन तो सब ने अंगजी को कहा कि अंगजी गुफा में आप पहले आगे चलिये न अंगजी को याद आया कि गुफा ही तो सारी समस्या की जड़ है हमारे यहां जो लड़ाई हमारे परिवार में हुई उसमें गुफा ही तो कारण रही दुन्दु भी राक्षस को मारने के लिए माया भी राक्षस को मारने के लिए जो वो गुफा में गए थे बाली और सुग्री वही तो सारी समस्या की जड़ है अंगद विचारे टेंसन में आ गए नहीं नहीं महराज ये फिर से गुफा मेरे सामने नहीं नहीं मेरे से तो यह होगा नहीं तो सब ने हनुमान जी को पुन हयाद किया कि महराज जब रास्ता आपने दिखाया है तो मंजिल भी आप ही बता दीजिये हनुमान जी मुस्कुरा उठे हनुमान जी के सामने कोई समस्या नहीं आये उसके पीछे कारण था रामनाम की जो मुद्रिका हनुमान जी के पास थी वो प्रकाशमान थी इसलिए श्री हनुमान जी महराज उस मुद्रिका को लेकर आगे बढ़े और बावत उरसी ने एक बहुत प्वारा उदाहरन दिया राम नाम मनुदी पधरी जीह देहरी द्वार तुलसी भी तर बाहे रहू जो चाहस उजिया राम नाम मनिदी पधरी जीह देहरी द्वार भगवान के नाम का जो मनी अपने जिहवारूपी देहरी पर रख लेता है उसके भीतर भी प्रकाश और बाहर भी प्रकाश rzeभस दो करका सकती है झाली जीह ज़ंडेवे है झाली जुलसी प्रकाश थ दो होै